ये स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास, जिसमें आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic percentage. So students, percentage में अभी हमारी Practice Questions की सीरीज चल रही है, जिसमें कुछ पार्ट हम कर चुके हैं। तो आई होप आपने सभी पार्ट अच्छे से देख लिए होंगे, क्योंकि आगे आने वाले पार्ट्स में हम धीरे-धीरे मुश्किल क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे, जिसके लिए आपका बेस पक्का होना जरूरी है। तो आइए स्टूडेंट्स, आज भी हम कुछ Practice Questions कर लेते हैं जो कि स्टेटमेंट के ऊपर बेस्ड होंगे, लेकिन ये स्टेटमेंट ज्यादा लंबी नहीं, छोटी स्टेटमेंट्स ही होंगी। तो आइए स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है if 31% of a number is 46.5 then the number is. Simple question है, आपको एक नंबर दिया हुआ है, एक नंबर है, हमको ये नहीं पता कौन सा नंबर है। तो स्टूडेंट्स याद रखना, जब भी सेंटेंस में ऐसा कुछ आ जाए, अ नंबर या अ सर्टेन नंबर, ऐसा कुछ आ जाता है तो समझ जाना वहां पे आपको एक्स लगाना है, वो वाला नंबर आपको नहीं पता। तो यहां पर अगर आप देखें 31% की जगह मैं 100 लगा सकता हूं, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई, अ नंबर की जगह एक्स, इज की जगह हमेशा इक्वल टू लगता है, और ये हो गया 46.5। तो किसी नंबर का, किसी नंबर का 31% 46.5 होता है, तो आपको ये नंबर निकालना है, तो बस x की वैल्यू आप निकाल दीजिए। सो स्टूडेंट्स, x की वैल्यू कैसे निकलेगी, मैं उस तरफ भेज देता हूं दोनों ही नंबर्स को, मल्टीप्लाई बाय 100 अपॉन 31 हो जाएगा। अब क्या 465, अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मैं एक पॉइंट से ये जीरो लगा देता हूं और पॉइंट से पॉइंट काट देता हूं। तो क्या 31 465 को काटता है? बिल्कुल काटता होगा। देखते हैं स्टूडेंट्स, यहां पर 31 एक बार में, यहाँ पे क्या बचा 15 बचा 155, तो 155 पांच बार में। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे एक जीरो लगा हुआ है, तो 150 हो गया हमारा आंसर। तो 150 वो वाला नंबर था जिसका 31% 46.5 होगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं students, which number is 60% less than 80। अब इस क्वेश्चन में एक एडिशनल वर्ड उन्होंने डाल दिया स्टूडेंट्स, जो कि है लेस देन। अब याद रखना ये आ गया लेस देन और मोर देन वाला केस। अभी तक क्या चल रहा था, अभी आपको जो दिया था स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ पे लेस देन मोर देन कुछ नहीं था, आपको सिंपल सिंपल चीजें बताई थी और मैं सिंपल सिंपल इक्वेशन भी बनाता चला गया। सो, अब क्या आ रहा है स्टूडेंट्स, देखिए क्वेश्चन में अगर कभी भी ऐसे वर्ड्स आ जाए less than, more than, exceeds, तो इसमें कुछ अलग तरीके से करना होता है, लेकिन वो चीज भी अगर आपने ये सीरीज पूरी देखी है तो आपको पता ही होगी। सो स्टूडेंट्स यहां पर क्वेश्चन पढ़ते हैं, which number is 60% less than 80, which number is 60% less than 80। अब एक चीज देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर एक नंबर तो दिया हुआ है 80, और यहां बताया कि कौन सा नंबर 80 से 60% कम है।
ठीक है, अब दो तरह से निकाल सकते हैं, या तो 80 का 60% निकाल के इसमें से माइनस कर दो, है ना, कम पूछा है ना कि कितना 60% कम है, तो कम निकालने के लिए क्या करेंगे, इसका 60% निकाल के या तो माइनस कर दो या इसका 40% निकाल दो, तब भी आंसर आ जाएगा। देखिए स्टूडेंट्स कैसे, मैं दोनों तरह से कर रहा हूं। पहला मेथड 80 का 60% निकाल देते हैं, क्योंकि हमको जो नंबर निकालना है वो 80 का 60, 80 से 60% कम है, तो इसका पहले 60% क्या आ गया स्टूडेंट्स, देखिए 0 से 0 गया, 48 आ गया। ठीक है, अब 80 में से मैंने 48 माइनस कर दिया तो आंसर आ गया 32। क्या आंसर आ गया 32। तो आंसर तो ऐसे भी मिल गया, लेकिन इसमें नया कुछ नहीं था, ये तो बच्चे भी कर लेते छोटी क्लास के। लेकिन अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा और दिमाग लगा के ये देखना है स्टूडेंट्स कि 60% निकाल के माइनस करने से अच्छा क्या मैं इसका 40% ना निकाल दूं। बिल्कुल सही है, क्योंकि ये नंबर अपना तो 100% होता है। तो जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आप दूसरे मेथड से करने की कोशिश करना है स्टूडेंट्स, क्योंकि उससे जल्दी आंसर आता है। तो 80 का अगर मैं 40% निकाल देता हूं तो सीधा सीधा मैं कहां पहुंच जाऊंगा 32 पे, जो कि मेरा आंसर आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे 32 करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। तो आई होप आपको ये दोनों ही मेथड क्लियर है। स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन 3 की तरफ बढ़ते हैं। A number exceeds 20% of itself by 40। So students बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। एक नंबर है जो कि खुद के 20% से अगर बढ़ा दिया जाए तो उस नंबर जो पहले नंबर था और वो जो बढ़ा हुआ नंबर है उसमें 40 का अंतर आएगा। अब इसको अगर मैं इक्वेशन बना के दिखाऊं तो आपको ज्यादा आसान लगेगा। देखिए, a number exceeds 20% of itself, मतलब अपना 20%, सिर्फ 20% उसका निकाल दो तो 40 से वो फर्क आता है। तो मान लेते हैं वो नंबर ये था, मान लेते हैं वो जो ओरिजिनल नंबर था वो था x। अब यहां पे बताया हुआ है कि एक और नंबर है जो इसका 20% है, तो स्टूडेंट्स क्या हो गया 20% ऑफ x, ठीक है, एक ये नंबर और एक इसका 20%, दो नंबर हो गए। तो लिखा है इन दोनों के बीच में जो फर्क है वो है 40। अब ये फर्क कैसे निकालते हैं स्टूडेंट्स, माइनस लगा तो फर्क आ जाएगा, है ना, क्लियर है। तो बड़ा सिंपल हो गया। अब एक चीज देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर आंसर निकालने के लिए आपको क्या करना है, बस आपको एलसीएम लेना है, ये 100 हो जाएगा, 100x, 100 में से 20 गया तो 80 अपॉन 100 हो जाएगा और x is equal to यहाँ पे 40 आ जाएगा। तो अगर हम इसको काटें स्टूडेंट्स तो यहाँ पे देखिए 1, यहाँ पे 2 आ गया और 2 और यहाँ पे 50 आ गया, तो वहां पे जाके 50 हो जाएगा। सो, हमारा आंसर आ चुका है, वो नंबर था 50। क्लियर, वो नंबर क्या था स्टूडेंट्स, 50 था। अब आप चाहो तो इसको निकाल सकते हो फ्रैक्शन रूल से भी। आइए मैं वो भी आपको बता देता हूं स्टूडेंट्स। देखिए फ्रैक्शन रूल से निकालने के लिए क्या करना है, आपको यहां पे 40 लिखना है क्लियर? ये जो 40 है ये क्या है? ये वो नंबर और उसका 20% के बीच में जो फर्क है वो है, है ना। एक बार और बताता हूं, मतलब मान लेते हैं कि Percentage के हिसाब से वो अपने आप में पूरा था, वो नंबर 100%, और उसको हमने 20% बना दिया, है ना। और इन दोनों के बीच में जो फर्क है, मतलब फर्क क्या है स्टूडेंट्स, 80% का। तो ये जो 80% का फर्क है ना स्टूडेंट्स, यही ये 40 दिया हुआ है। क्या ये बात सही है गलत है, है ना? तो ये जो फर्क दिया हुआ है दोनों के बीच में, यही क्या है, ये 40 है। अब मुझे दो नंबर चाहिए होते हैं, एक तो ये इसके बराबर जो नंबर है जो कि हो गया 80, और दूसरा वो नंबर जो मुझे निकालना होता है जो कि हो गया 100। सो स्टूडेंट्स, क्या मेरा आंसर कम आना चाहिए ज्यादा आना चाहिए? भाई जाहिर सी बात है ज्यादा आएगा, क्योंकि ये तो 80% है ना, ये जो नंबर है ये 80% है और मुझे जाना है 100% में, मतलब वो नंबर निकालना है मुझे। तो मैं 100 ऊपर रख के 80 नीचे रखूंगा। सो स्टूडेंट्स, मेरा आंसर फ्रैक्शन रूल से भी आ गया, देख लीजिए यहाँ पे 2 और यहाँ पे 50, तो option number A correct answer. तो आपको जो भी सही लगता है वो आप कर सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। If 37.5% of a number is 900, then 62.5% of the number is, ठीक है, तो एक Percentage आपको दी हुई है जो कि है 900, आपको दूसरी परसेंट निकालनी है। सो स्टूडेंट्स, ऐसे क्वेश्चन कभी भी ऐसा मत करना कि आप पहले इसको सॉल्व कर रहे हो फिर जो आंसर आया आप उसको सॉल्व कर रहे हो, ऐसा नहीं करना। इसको एक ही तरीके से कर डालो, बहुत आसान रहेगा। आप देखिए कौन सा तरीका है। सबसे पहले मुझे ये बात पता है कि 37.5 को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, 37.5 लिख सकता हूं बिल्कुल, और 62.5 को कैसे लिख सकता हूं, 62.5। अब मुझे देखिए 900 एक रियल वैल्यू दी हुई है, फ्रैक्शन रूल लगा रहा हूं इसमें भी मैं, फ्रैक्शन रूल लगेगा, ठीक है। 900 जो मुझे वैल्यू दी हुई है उसी से आंसर पे सीधा पहुंचेंगे। अब एक चीज बताइए कि 900 क्या है, 37.5% ऑफ अ नंबर है, तो 900 है 37.5%, ठीक है। तो एक चीज बताइए स्टूडेंट्स, 900 की जगह मैं 37.5% भी लिख सकता हूं, मतलब इसके बराबर। दो नंबर मुझे चाहिए ना फ्रैक्शन रूल के लिए, तो एक नंबर तो ये हो गया क्योंकि ये इसके बराबर है, और दूसरा नंबर कौन सा होना चाहिए, आंसर के बराबर होना चाहिए जो मुझे निकालना है, ठीक है। पूछा क्या है और यहां पे क्या दिया हुआ है, then 62.5% of the number. भाई सीधी सी बात है, 37.5 ये है तो दूसरा नंबर जो यहां मुझे लगाना है स्टूडेंट 62.5 ही लगाना होगा क्योंकि यहां तक मुझे पहुंचना है। बात क्लियर है? अब एक चीज बताओ, दो नंबर तो मुझे मिल गए, मेरा आंसर 900 से कम आना चाहिए ज्यादा आना चाहिए? यहां पे लिखा है इतना अगर इसके बराबर है तो इतना किसके बराबर होगा, तो ये तो इस, ये इससे तो ज्यादा है ना, तो इसका मतलब मेरा आंसर ज्यादा आना चाहिए। क्लियर? तो मैं क्या करूंगा स्टूडेंट, 62.5 को यहां लिखूंगा और 37.5 को यहां लिख के आंसर निकाल दूंगा। तो आइए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। तो ये देखिए पॉइंट से पॉइंट गया, इसको हम काटेंगे 25 से, तो 25 मल्टीप्लाई बाय 25 होता है 625, 25 1, और 125 मतलब 15 आ गया यहाँ पे। अब 15 के टेबल में आपको पता है 90 आता है 6 बार में, तो ये 60 हो गया, और 25 मल्टीप्लाई बाय 60 कितना होता है स्टूडेंट्स, आपका आ गया 25 2 होता है 50, तो 1 5 0 और एक और 0, 1500। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर है। क्लियर? इसको इस तरह से करना, आप ऐसा मत करना कहीं इससे आप रियल वैल्यू पहले निकाल रहे हो और उसके बाद आप रियल वैल्यू से यहाँ जा रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर टाइम बचेगा आपका। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए देता हूँ। सो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 5 मैंने आपके होमवर्क के लिए लिख दिया है, इसको पढ़िए, समझिए और जो भी आपका आंसर आता है कमेंट बॉक्स में मेंशन करके चेक कराइए। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे खत्म होता है हमारा Percentage का ये पार्ट। आई होप इस पार्ट में कराए गए सारे क्वेश्चंस आपको क्लियर हैं और कोई भी डाउट नहीं है। सो बहुत जल्द मिलते हैं अपने अगले पार्ट में। Till then students, take very good care of yourselves, have a nice time, God bless you, bye bye.